Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, आज का वीडियो जो है 1st Grade 2nd Grade की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए है। इसके साथ साथ जो बच्चे REET की तैयारी करेंगे उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आज का वीडियो, क्योंकि यहाँ पर मैं आप लोगों के कंफ्यूजन जो है वो क्लियर करूँगी कि आप लोग किसकी तैयारी करोगे, 1st Grade की करोगे, 2nd Grade की करोगे या REET की करोगे, जो कि अभी आप लोगों को पता लग चुका है कि 20,000 पदों पर नई REET परीक्षा होगी। तो ये बात तो सरकार ने पहले ये कही थी कि REET के अब दो exam होंगे, तो क्या अब दो exam वाकई में होंगे? तो देखिए, इसकी सूचना जो है वो किसी को नहीं मिली है, ना ही मुझ तक ये सूचना आई है और किसी को भी इस बारे में नहीं पता है। केवल इतना ही पता है कि 14 या 15 मई जो है वो आप लोगों का exam लिया जाएगा और यहाँ vacancy जो है वो 20,000 पर आप लोगों की निकाली गई है। तो यहाँ पर जब बच्चे मांग कर रहे थे 50,000 पदों की, तो उनके साथ न्याय तो बिल्कुल नहीं हुआ है, उनके साथ भी न्याय होना चाहिए था और सरकार के पास इतने पद खाली रहते हैं और नए बच्चों के लिए इनको ये 20,000 पद तब निकालने चाहिए थे। तो देखिए, पहले बच्चों के साथ ये कंफ्यूजन था कि 1st Grade और 2nd Grade इन दोनों में से किसकी तैयारी करें, तो वहाँ मैंने आप लोगों को बिल्कुल क्लियर करवा दी थी बात कि 2nd Grade में यदि आपके ग्रेजुएशन में दो सब्जेक्ट जो हैं वो नहीं मिल रहे हैं, नहीं मैच खा रहे हैं, तो आप लोग 1st Grade की तैयारी करेंगे। तो बिल्कुल क्लियर हो गई है बात। और बच्चों ने 1st Grade जो है जहाँ से भी कोर्स लिया है, 2nd Grade का कोर्स लिया है, तो वो लोग अपनी तैयारी में जुट गए और तैयारी जो है वो एक डेढ़ महीने की हो भी चुकी है। तो ऐसी कंडीशन में आपको इस तैयारी को अधूरा छोड़कर REET में नहीं लगना है। तो ये चीज आप बहुत अच्छे से जान लीजिए कि जो बच्चे 1st Grade की, 2nd Grade की अब तक तैयारी कर रहे हैं, तो उनको इसे बीच रास्ते में छोड़कर और फिर REET की तैयारी नहीं करना है, REET को साथ में लेकर करना है। और वो कैसे करना है, तो ये चीज समझिए कि 1st Grade का जो exam है वो आपका REET के exam के बाद ही होगा, लेकिन आप लोग REET के लिए ही ना बैठे रहें, क्योंकि जैसे ही REET का exam हो जाएगा 14 या 15 मई को, तो ऐसा मेरा मानना है कि आपका 1st Grade या 2nd Grade का exam जो है वह भी आसपास की डेट में ले लिया जाएगा। तो वहां आपको उस कंडीशन में टाइम नहीं मिलेगा 1st Grade या 2nd Grade की तैयारी का। तो इसीलिए जो बच्चा 1st Grade की तैयारी कर रहा है तो उसको साथ में REET के exam के लिए 1 या 2 घंटे जो हैं वो डेली निकालने हैं। और जहां 2nd Grade की तैयारी कर रहा है तो उनके लिए बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी REET की तैयारी करने में।
क्योंकि देखिए 1st Grade और 2nd Grade दोनों में ही जो जीके का पोर्शन है आपका, वही आपका REET में भी आएगा। तो ऐसी कंडीशन में आपका लॉस तो नहीं होगा। साइकोलॉजी की बात यदि करें, 2nd Grade में जो साइकोलॉजी है, REET में भी आपको उसी तरीके की साइकोलॉजी जो है वो मिलती है और चीजें जो है वो थोड़ा सा बढ़कर होती हैं, तो वहाँ आप लोगों को ये याद करनी पड़ेगी। लेकिन तो ये बात तो बिल्कुल क्लियर हो गई कि 1st Grade की तैयारी के साथ आप REET की तैयारी कर सकते हो और वहीं 2nd Grade की तैयारी के साथ REET की तैयारी कर सकते हो। तो देखिए बिल्कुल सही रखिए, जो बच्चा 1st Grade की कर रहा है वो 2nd Grade की भी करेगा और वो REET की भी करेगा, तीनों एक साथ करेंगे ऐसा संभव ही नहीं है। ऐसा आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि कंडीशन जो है वो अब exam की ऐसी आ चुकी है, पूरा का पूरा syllabus जो है वो आप लोगों को याद होना चाहिए, वो सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, तब आप exam देंगे, अच्छे मार्क्स गेन करेंगे, तभी आप अपनी सीट जो है वो पक्की कर सकते हो। तो ये चीज बहुत अच्छे से सुन लीजिए। फॉर्म जो है वो आपको तीनों के भरने हैं, REET का भी भरना है, 1st Grade का भी भरना है और 2nd Grade का भी भरना है। जो 1st Grade की तैयारी कर रहा है उसे REET के exam को साथ में लेके चलना है, जो 2nd Grade की कर रहा है उसे भी REET के exam को साथ में लेके चलना है। हो सकता है कि आप एक exam की तैयारी कर रहे हो और आपके दोनों ही में नंबर आ जाए, या दोनों में आप तैयारी कर रहे हो तो उनमें से एक में आपका नंबर आए। आपको तो जॉब लेनी है, आपको तो इससे मतलब रहना चाहिए। तो देखिए 2nd Grade की जो तैयारी मैं आप लोगों को करवा रही हूँ, बच्चों ने जो कोर्स लिया है तो वो इस चीज को बिल्कुल अच्छे से समझ लें कि REET का कोर्स जो है वो आपको इसी में मिलेगा। एसएसटी के जो बच्चे हैं उन्हें 2nd Grade के कोर्स के साथ में ही REET का कोर्स मिलेगा। आपको मैं एक्स्ट्रा जो है वो बिल्कुल भी अमाउंट जो है उसमें आपको देने की जरूरत नहीं है। लास्ट ईयर जिन बच्चों ने REET की तैयारी हमसे की थी, 130 प्लस मार्क्स जो बच्चे लेकर आए हैं उनको अभी भी सोचने की जरूरत नहीं पड़ी है कि vacancy जो है वो 50,000 होगी नहीं होगी, क्योंकि उनका सिलेक्शन तो पक्का है। तो ऐसे तैयारी आप लोग करिए कि सिलेक्शन आपका पक्का हो जाए, जिसमें कोई भी कंडीशन जो है वो सरकार रखती है, आपका सिलेक्शन, आपको जो जॉब है वो मिलकर ही रहेगी। तो ऐसी तैयारी जो है वो करनी है आप लोगों को, फुल मोटिवेट रहना है चाहे कोई भी कंडीशन आए। अब जो भी चीजें हैं कि बच्चे जो हैं वो धरने पर बैठे थे, 50,000 की डिमांड कर रहे थे, लेकिन सरकार ने उनकी नहीं सुनी। तो हमारे पास केवल यही कंडीशन रह जाती है कि जो आगामी परीक्षाएँ आएँगी उसमें हम अपना 100% दें।
यदि 150 मार्क्स का कोई क्वेश्चन paper होता है तो उसमें 130 प्लस मार्क्स तो लाने ही हैं, हर कंडीशन में लाने हैं, क्योंकि मेहनत भी बच्चा करता है, इतना टाइम भी देता है और पता नहीं बच्चों की क्या-क्या मजबूरियाँ रहती हैं, इतने जो हैं वो पैसे खर्च करके और टाइम वो निकालता है और फिर उसका सिलेक्शन नहीं होता है। तो सभी के लिए ये बहुत दुख की बात होती है। तो इस चीज़ को मानिए कि जिन बच्चों के पास जो है हर चीज़ अवेलेबल नहीं होती है, वो लोग 130 प्लस मार्क्स जब ला सकते हैं तो आप सब भी ला सकते हो। ऐसा कुछ भी नहीं है, आपसे बढ़कर जो है वो कुछ नहीं होता है। ये सभी चीज़ें जो हैं वो आपसे बड़ी नहीं है, आप लोग कर सकते हो ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो 1st Grade की तैयारी करने वाला REET की तैयारी बिल्कुल करेगा और 2nd Grade की तैयारी करने वाला REET की तैयारी करेगा। तो एक कंफ्यूजन मैंने आप लोगों का दूर कर दिया है। फिलहाल आप लोगों को REET की तैयारी के लिए मात्र एक या दो घंटे जो है वही दिन में निकालने होंगे। बाकी आप लोग 2nd Grade की कर रहे हैं तो 2nd Grade की रेगुलर करिए, 1st Grade की कर रहे हैं तो 1st Grade की रेगुलर करिए। जैसे ही आप लोगों का exam जो है वो होगा तो उससे दो या तीन महीने पहले जो है वो आप लोग पूरी तरीके से REET पर डिपेंड हो जाएँगे, क्योंकि REET के बाद आपका 1st Grade और 2nd Grade का होगा। जो भी exam होता है कंडीशन यही कहती है कि आप उस exam के लिए समर्पित हो जाएँ। ऐसा नहीं करना है कि हम तो 2nd Grade की ही कर रहे हैं, REET का exam तो आ गया है पास में, एक काम करते हैं कि हम लोग 2nd Grade की करते करते REET का exam ऐसे ही दे आएँगे। ऐसे ही कोई भी exam देने से exam में सफलता नहीं मिलती है। जैसी कंडीशन होती है वैसा ही हम लोगों को अप्लाई करना पड़ता है। तैयारी रेगुलर करें, एक या दो घंटे REET के exam के लिए निकाल कर रखें। तो एसएसटी वाले बच्चों को तो मैं बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने दूँगी किसी भी कंडीशन में कि उनके इस बार REET में भी आपके 60 मार्क्स का जो क्वेश्चन paper पूछा जाता है तो एसएसटी वाले बच्चों के लिए 60 में से 58 नंबर, 59 नंबर लाना जो है वो कोई भी बड़ी बात नहीं है। तो इसी तरीके से कंफ्यूजन जो है वो आप लोगों का दूर हुआ होगा और जो कंफ्यूजन आप लोगों को हो रहा है वो हर बच्चे को हो रहा है, जो भी इस कंपटीशन लाइन में है, जो भी टीचिंग लाइन से जुड़ा हुआ है। तो जो कंडीशन आप लोगों के साथ है वो हर बच्चे के साथ है कि वो REET की तैयारी करेगा, 1st Grade की या 2nd Grade की। तो केवल आप लोगों के लिए ही ये प्रॉब्लम नहीं है, सभी के लिए ये प्रॉब्लम जो है वो सामने आई है। तो ऐसा जो है वो पहली बार ही देखने को मिला है कि ये तीनों exam जो है वो आसपास ही होंगे, तो सभी के लिए समान है। तो आप लोगों को ये सोचना है कि यहाँ पर समस्या केवल आपकी नहीं है, समस्याएँ जो हैं वो जीवन में होती ही हैं, बिना समस्या के जीवन में आगे बढ़ा ही नहीं जा सकता है। हर इंसान के आगे कुछ ना कुछ समस्या होती है। तो इसके लिए मैंने आप लोगों को बिल्कुल साफ-साफ चीजें क्लियर कर दी हैं। दोबारा से मैं आप लोगों को बता देती हूँ, जो बच्चे 1st Grade की तैयारी कर रहे हैं वो REET की करें साथ में, और जो 2nd Grade की कर रहे हैं वो भी REET की करें साथ में।
तो इसी तरीके से तैयारी जो है वो आगे बढ़ाते हुए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.